महा सिवरात्री के पावन अपसर पर चार प्रहर की पूजा का विसेश बिधान है तो चार प्रहर की पूजा का सुब मुर्थ क्या है? कौन से प्रहर में क्यार पित करें? आईए जानते हैं देखें महा सिवरात्री पर सिवयोग बन रहा है भगवान भोरेनात की बिधी पुर्वक पुजा करने से सुप फलों की प्राप्ति तो होगी साथ ही सिवरात्री पर अभीजीत का जो मुर्थ है वो समय है दोपहर 12 बच कर 8 मिनट से दोपहर 12 बच कर 15 मिनट तक अगर इस समय आप पुजा करें तो आपको अभी जीत फल मिलता है और चुकी इस बार महा सिवरात्री गुरुवार के दिन है और अभी जीत मुर्थ है दोपहर 12 बच कर 6 मिनट से दोपहर 12 बच कर 15 मिनट तक और निसी ताकाल रात बारा बचकर 6 मिनट से रात बारा बचकर 15 मिनट तक रहेगा और इस में आपको निसी ताकाल की पूजा करनी है और जब आप सिपरात्ती के बरत करें तो पारन का मुहुर्ट रहेगा 12 मार्च की सुबह 6 बच कर 34 मिनट से दुपहर 3 बच कर 2 मिनट अब जानते हैं मनो कामनाओं की पूर्टी के लिए इस महा सिवरात्री के दिन आप चार प्रहर की पूजा कैसे करेंगे हमने सुमूर्थ ले दिया है चार प्रहर की पूजा में और ये पूजा साम से सुरू हो जाएगी तो पहले प्रहर की पूजा में आपको अर्पित करना है दूद और आपको बोलना है ओम हिंग इसानाय नमह दूती प्रहर की पूजा में अर्पित करना है आपको दही और बोलना है ओम हिंग अगोराय नमह इसके बाद जब तरती पहर की आप पूजा करेंगे तब आप अर्पित कीजिएगा घी और जब घृत असनान होगा तब आप बोलिएगा ओम रिंग वाम देवाय नमहा एक बाद याद रखिए जैसे आपने पर्थम पहर की पूजा की तो दूद अर्पित किया तो फिर जल जरूर अर्पित करें दूती पहर में दही अर्पित किया तो फिर जल अर्पित करें और तेते पहर में जब घी अर्पित करेंगे तो फिर से जल अर्पित जरूर करेंगे और चतुर्थ पहर की जब पूजा होगी तब आप चतुर्थ पहर की पूजा में सहद मधु अश्टान इसको कहते हैं तो सहद आपको अर्पित करना है और सहद अर्पित करने के बाद भी मंत्र जपना है और उसके बाद जल भी अर्पित करना है तो वो मंत्र होगा ओम, रिंग, सद्द्यो जाताई, नमह तो इस मंत्र का जब करके आप सहेधर पित करें तो जीवन के हर कस्ठी दूर हो जाते हैं वैसे नित्य कर्म से निब्रित होकर ललाट पर भसम का त्रिकुंड तिलक गले में रुधराश की माला धारन कर अगर आप सिवा ले जाएं बिधी पुर्वक नियम से सिवजी को परणाम कर पूजा करें संकल्प लेकर तो यकीन मानिये आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना नहीं है जो पूरी ना हो पाए हमने बिश्तार से सब कुछ आपको बताया उमीद है आपको जानकारी अच्छी लग रही होगी और हमें आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा हम भी दा लेते हैं हर हर महादेब आप लोग भी जैकारा लगाईए धन्यवाद